Welcome, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में स्टडी विथ मी में। और जैसा कि आज 14 अगस्त है तो कल 15 अगस्त और 15 अगस्त हमारा स्वतंत्रता दिवस है। हमें अंग्रेजों से स्वतंत्रता मिली थी, तो सबको शुभकामनाएं, आपको आपके परिवार को शुभकामनाएं। सब लोग अच्छे से रहें, अच्छे से अपनी जीवन यापन करें और निरंतर प्रगति की ओर आकर्षित रहें। सबके लिए मेरी यही शुभकामनाएं हैं। और एक छोटी सी बात है जो मैं आज आपसे कहना चाहूँगा देश सेवा के बारे में। तो देश सेवा क्या होती है कि अपना छोटा सा भी क्यों ना योगदान हो। आप एक किसान हैं, आपने खेत में गेहूं बोया, गेहूं काटा, निकाला, दाने निकाले, खुद खाए और बाकी बाजार में गए, तो ये भी एक तरह की देश सेवा हुई। आप एक शिक्षक हैं, आपने बच्चों को पढ़ाया और बच्चे ऐसे करके निरंतर उनके बच्चे ऐसे करके वो अगर टीचर हो गए तो कई दूरियों तक, कई पीढ़ियों तक ये शिक्षा चली जाती है। और अगर आप एक राजनीतिज्ञ हो गए तो आपने अपनी आगे वाले जो समाज है उसे एक अच्छी दिशा दी। महात्मा गांधी जी हुए, उन्होंने पूरे भारत को एक नई दिशा दी। तो ये सब चीज़ें देश सेवा के अंतर्गत आती हैं। वो काम जिसे आप देश की उन्नति के लिए करते हैं या कोई भी काम क्यों ना हो, छोटे से लेकर बड़ा काम, सब काम का एक अपना इंपॉर्टेंस है और वो सारा काम देश की उन्नति के लिए काम आता है। एक अगर मोची जूता बनाता है तो उसका भी जूता मार्केट में जाता है, तो कहीं अगर ये बाहर भी सामान जाता है तो ओवरऑल इंडिया की कैपिटल बढ़ती है, ओवरऑल इंडिया के पास पैसा आता है। तो ये सारी चीज़ें इंडिया को ही प्रोत्साहन देने वाली हैं, बढ़ावा देने वाली हैं। तो अगर आप छोटा सा भी आप काम क्यों ना कर रहे हो, छोटे से लेकर बड़ा काम क्यों ना कर रहे हो, हर काम में देश सेवा छुपी होती है अंदर से। और हर काम अपनी निष्ठा से, पूरी निष्ठा से करना चाहिए ताकि हमारा देश आगे बढ़ सके और यही हमारे दिल से देश सेवा होगी। और देश सेवा से याद आता है कि फौजी भाइयों का भी देश सेवा में बड़ा अहम योगदान रहा है, क्योंकि जब तक घर की सुरक्षा नहीं होगी, आप घर के भीतर कुछ भी कर ले, लुटेरा आएंगे, लूट के ले जाएंगे। तो सारे फौजी भाइयों को मेरा सत सत नमन। और आप लोगों को भी, आप जोर शोर से फिर से, अगर अभी तक उतना मन ना लगाए हो, उतने अच्छे से आपने तैयारी ना की हो, एग्जाम की तैयारी ना की हो, उतने अच्छे से आपने किसान होए अगर, तो किसान होते हुए अगर आपने गेहूं ना बोया हो, उतने अच्छे से काम ना किया हो, तो आज से, अभी से ये ठान लीजिए कि अपना काम पूरे हंड्रेड परसेंट ईमानदारी के साथ करना है और वही हमारी देश सेवा होगी। तो हम इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और वंस अगेन 15 अगस्त की सबको शुभकामनाएं। सब लोग उन्नति करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।